चश्मे आम तोर पर हम चश्मे देखते ही रहते हैं लेकिन क्या कभी आपने चश्मे को हाथ में लेकर के देखा है? क्या कभी उसके लेंस को महसूस करने की कोशिश की है? क्या वे हर तरफ से समान होते हैं? जवाब है नहीं चश्मा एक समान ना हो करके बलकि बीच से मोटा या कभी किनारों से मोटा होता है तो ये मोटे और पतले लेंज के होने का कारण क्या है यदि प्रकाश लेंज से गुजरेगा तो क्या होगा परावर्तन या अपवर्तन सीधा जवाब है अपवर्तन क्योंकि लेंज पारदर्शी होते है हाँ पारदर्शी ही तो होते है अब अपवर्तन होता है तो क्या इसके भी कुछ नियम होते है कुछ ऐसे ही सवालों के जवाब आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला तो सबसे पहले जानते हैं लेंस क्या है What is Lens? मोटे तोर पर दो तरह के लेंस होते हैं एक Converging Lens और दूसरे Diverging Lens दरपन की ही तरह जो Lens प्रकाश को Converge करते हैं वो Converging Lens कहलाते हैं और जो Lens प्रकाश को Diverge करते हैं उन्हें Diverging Lens कहते हैं Simple है ना? Converging और Diverging Lens आमूमन 6 तरह के होते हैं Double Convex, Plano Convex, Converging Meniscus, Double Concave, Plano Concave और Diverging Meniscus ये Lens गोलिये Lens कहलाते हैं इन 6 तरह में से हम सिर्फ दो पर ही बात करेंगे Double Convex और Double Concave आमूमन इन्हें सिर्फ Convex Lens या Uttal Lens और Concave Lens या Outer Lens कहा जाता है ये Lens भी दरपण की तरह गोलिये शेतर की चाप से बने होते हैं फर कितना होता है कि एक तरफ पोलिश नाकर काच की एक दूसरी चाप लगाकर बीच में कोई पारदर्शी पदार्थ भर इन्हें Lens बनाये जाता है दरपण में जैसे हर दूरी P से ली जाती थी या हर दूरी O से ली जाती है जिसे Lens का प्रकाशित केंद्र या इंगलिश में Optical Center भी कहा जाता है क्या कहा जाता है? Optical Center दो प्रस्ट होने के कारण इनके फोकस भी दो होते हैं जिने F1 और F2 से दर्शाये जाता है O से F1 और F2 की दुगनी दूरी के बिंदूों को 2F1 और 2F2 से दर्शाते हैं और दरपण की ही तरह ये सब बिंदू Principal Axis पर ही पाये जाते हैं अब आ जाते हैं नियमों पर क्या आपको दरपण का 2 प्लस 4 वाला नियम याद है? लेंस के केस में सिर्फ 3 केस ही बनते हैं पहले केस में यदि प्रकाश की किरण Principal Axis के समानांतर आती है तो अब वरतन के बाद उत्तल लेंस के दूसरी और स्थित प्रकाश की किरण उत्तल लेंस के केस में फोकस से होती हुई गजरेगी आती नजर आएगी तब अपवरतन के बाद Principal Axis के समानांतर चली जाएगी तीसरे केस में यदि प्रकाश की किरण Optical Center से गुजरेगी तब वे अपवर्तन के बाद बिना किसी विचलन के सीधी चली जाईगी अब आपके दिमाग में एक सवाल उठ रहा होगा कि प्रकाश लेंस के दो अलग-अलग सतय से अपवर्तित हुआ लेकिन यहाँ सीधी लाइन से ही क्यों दिखाया गया सवाल बिल्कुल सही है लेंस के दोनों ही प्रस्टों पर अपवर्तन होगा लेकिन लेंस के काफी पतले होने की वज़य से हम इने सीधी रहा सही दिखाते हैं चलीए अब इन रूल्स को हम एक एक्टिविटी में लगा कर देखते हैं इस एक्टिविटी के माध्यम से हम अवतल लेंस के प्रकाश के अपवरतन को जानेंगे तो इस एक्टिविटी को करने के लिए हमें एक 15 cm फोकस दूरी वाला लेंस एक वाइट चार्ट, एक मुम्मत्ती और एक स्क्रीन चाहिए याद है उत्तल दर्पन के केस में हम दो जगए बिम्म को रख सकते थे लेकिन यहाँ तो दो प्रस्ट होने के कारण हम अलग-अलग जगए बिम्म को रख सकते हैं चली आगे देखते हैं सबसे पहले चार्ट पर एक सीधी लाइन खीची जाए और लाइन के बीच में एक बिंदू अंकित किया जाए जिसे ओ का नाम दिया जाएगा सारी दूरियां इसी बिंदू से ही ली जाएगे ओ से दोनों और 15 सेंटीमीटर की दूरी पर F1 और F2 को अंकित किया जाए और 30 सेंटीमीटर की दूरी पर 2F1 और 2F2 को पहले केस में मुंबत्ती को अनन्थ पर रख कर देखते हैं क्या हमें स्क्रीन पर कोई प्रतिविम प्राप्त होता दिख रहा है? नहीं, इसका मतलब है कि अवतर लेंस इस केस में आभासी प्रतिविम बनाता है यदि स्क्रीन को हटा कर देखें तो हमें लगेगा कि प्रतिविम कहीं पहली और फोकस पर बन रहा होगा जो कि आकार में बहुत छोटा होगा और सीधा होगा दूसरे केस में मुम्बत्ती को अनंद से थोड़ा नज़दीक लाते हैं तो क्या होगा तब भी स्क्रीन पर कोई प्रतिविम बनता नहीं दिखेगा मुम्बत्ती को धीरे धीरे O के नज़दीक लाते हैं तब भी स्क्रीन पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है तो ये निशकर्ष देना सही होगा कि चाहे केस कोई भी हो अवतर लेंस हमेशा आभासी प्रतिविम ही बनाते हैं यदि स्क्रीन हटा कर देखे तो हमें लगेगा कि प्रतिविम कहीं F1 और O के बीच बनता प्रतित हो रहा होगा प्रतिविम का आकार छोटा और सीधा होगा और ये रहा टेबल इस टेबल में दोनों ही केसिज के अवतर लेंस दुआरा प्रतिविम बनाने की समरी दी हुई है अवतर लेंस का उप्योग चश्मे बनाने और फ्लेश लाइट के लेंस के तोर पर किया जाता है चश्मों का जिक्र अगले पार्ट में होगा इस वीडियो को यदि समराइज किया जाए तो आज हमने विभिन प्रकार के लेंस लेंस के विभिन बिंदूओं के नामकरण चित्र बनाने के नियम अवतर लेंस दुआरा अपवर्तन के बारे में जाना तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो